जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको major insect pest of sugarcane के बारे में बताने जा रहा हूं, जो शुगर केन की क्वालिटी को रिड्यूस करते हैं और उसकी क्वांटिटी को रिड्यूस करते हैं। तो इससे क्या होता है कि जो आपकी फसल है शुगर केन की, गन्ने की जो फसल है, उसमें क्या होता है, उसकी क्वालिटी ख़त्म हो जाती है और उसके उत्पादन में जो उसका प्रोडक्शन है उसमें भी बहुत हानि होती है। तो शुगर केन वन ईयर की फसल है, एक साल की लगभग लगभग ये क्रॉप होती है। अब एक साल में अगर जो इंसेक्ट इसमें लग जाएंगे, आपकी क्वांटिटी रिड्यूस कर देंगे, तो इससे बहुत ज़्यादा लॉसेस होता है। तो हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से इंसेक्ट इसमें मेजर हैं और जो हानि पहुंचाते हैं। तो हमारा क्या है, पहला इंसेक्ट कौन सा है, अर्ली सूट बोरर। इसको क्या बोलते हैं, अर्ली सूट बोरर बोलते हैं, क्योंकि ये शुरुआती स्टेज में लगता है। जिस टाइम पर आप गन्ने को बोते हो, उसी जब ये जर्मिनेट हो जाता है आपका शुगर केन, उसके बाद में ये शुरुआत के दो या तीन महीने के अंदर ही उसमें लॉसेस करता है, हानि पहुंचाता है, इसीलिए इसको अर्ली सूट बोरर कहते हैं। अब देखिए, ये अर्ली सूट बोरर, सूट का मतलब क्या हो गया, जो उसके सेट है उसको सूट बोलते हैं, तो उसमें बोर करता है, छेद कर देता है। अब इसका साइंटिफिक नेम देखिए आप क्या है, इसका साइंटिफिक नेम है चिलोइन्फस कटैलस। अब चिलोइन्फस कटैलस इसका साइंटिफिक नेम है। तो अर्ली जो जल्दी में आएगा, जल्दी में आएगा वो फंस जाएगा कहां पर, कांटों में। तो चीलो क्या है, चीलो जल्दी आया और इन मतलब अंदर हुआ और फंस कटैलस, कांटों में फंस गया। तो इस तरह आप इसका साइंटिफिक नेम याद करते, कर सकते हैं। कैसे, चिलो इनफस कटैलस, इनफस कटैलस, ऐसे ही आप नाम याद करिए। और इसकी क्या फैमिली है, क्रम्बिडी फैमिली है, लेपिडोप्टेरा ऑर्डर है, बोरर है तो क्या हो जाएगा, लेपिडोप्टेरा ऑर्डर हो जाएगा इसका। ये देखिए इस तरह का कुछ दिखता है आपका ये इंसेक्ट। डैमेजिंग स्टेज कैटरपिलर, हमने आपको पहले भी बताया है कि जो लेपिडोप्टेरा ऑर्डर के इंसेक्ट होते हैं उनकी जो डैमेजिंग स्टेज होती है वो क्या है, कैटरपिलर होती है। जैसे कोलियोप्टेरा में ग्रब होती है, डिप्टेरा में मैगट होती है और हेमीप्टेरा में निम्फ और एडल्ट होते हैं। इसी तरह इसमें कैटरपिलर होते हैं, इल्ली बोलते हैं इसको। अब इस इल्ली को ये क्या करेगी कि शुगर केन के जो सेट हैं उसके अंदर घुस जाएगी और जो उसके सेट के अंदर जूस या फाइबर है उसको खाती, ये देखिए उसके अंदर ये घुस गई है और हानि पहुंचाती है। तो डैमेजिंग सिम्टम क्या हो जाएंगे इसके? डेड हार्ट। क्या हो जाएगा? Dead heart. शुरुआती स्टेज में जिस टाइम पर आप गन्ने को बोते हैं और पौधा छोटा ही रहता है, उस टाइम पर अगर जो ये काट देगा तो क्या हो जाएगा? डेड हार्ट हो जाएगा, गन्ना आपका सूख जाएगा। Cutting off the growing shoot ये कर देता है। गन्ने की नई फसल में बढ़ती टहनी को काटकर मृत कर देता है ये। अब ये हमारा है अगला इंसेक्ट, क्या है? Top borer. इसको क्या बोलते हैं? टॉप बोरर बोलते हैं। अब आप यहीं से समझ जाइए कि टॉप बोरर इसको अगर जो बोलते हैं तो ये टॉप पर रहता है। वो अर्ली सूट बोरर था तो वो जल्दी है। अब ये टॉप बोरर है तो ये शुगर केन में किस स्टेज में और कहां पर हानि पहुंचाएगा? तो ये टॉप पर हानि पहुंचाएगा, सबसे ऊपर हानि पहुंचाता है। तो टॉप सूट बोरर इसको कहते हैं। इसका साइंटिफिक क्या नेम है? इसका नाम है सर्फोफागा निवेला। अब आप देखिए कि इसको कैसे आप ट्रिक से याद कर सकते हैं। अगर जो आप टॉप पर चढ़ेंगे, कहां पर? ऊंचाई पर जाएंगे, टॉप पर अगर जो आप चढ़ेंगे तो चढ़ने के बाद में क्या हो जा होगा कि वहां से आप सरक जाएंगे। अगर सरकना बोलते हैं ना, गिरना जैसे सरकना, तो क्या हो गया? सरको फाएगा। अब आप अगर जो सरकेंगे तो सरक के कहां आएंगे? नीचे आएंगे, तो हो जाएगा निवेला। तो इसका साइंटिफिक नेम क्या हो गया? सरकोफैगा निवेला। और इसकी फैमिली पायरोस्टिडी फैमिली है, लेपिडोप्टेरा ऑर्डर है। शुगर केन में अगर जो सबसे ज्यादा लॉसेस पहुंचाता है तो वो आपके बोरर ही, बोरर सबसे ज्यादा शुगर केन में लगते हैं और यही हानि पहुंचाते हैं। तो डिफरेंट टाइप या डिफरेंट स्पीसीज कह सकते हैं बोरर की हैं, जो अलग-अलग स्टेज में अलग-अलग हानि पहुंचाती हैं। और डैमेजिंग स्टेज इसकी क्या हो जाएगी? कैटरपिलर, लेपिडोप्टेरा है तो इसकी डैमेजिंग स्टेज क्या हो जाएगी? कैटरपिलर। अब आप देखिए डैमेजिंग सिम्टम, ये क्या सिम्टम है, क्या इसकी पहचान है कि आप इसको पहचान सकते हैं और इससे किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। देखिए क्या है कि आप अगर जब तक डिटेल में थ्योरी नहीं पढ़ेंगे, आप अगर जानेंगे नहीं, तब तक आप क्वेश्चन नहीं लगा सकते हैं। आप ऑब्जेक्टिव पढ़ के क्या कर सकते हैं? ऑब्जेक्टिव जब आप डिस्क्रिप्टिव पढ़े होंगे तभी आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एमसीक्यू लगा सकते हैं। तो इसी में ये पूछा जाता है कि bunchy top of appearance, bunchy top appearance ये दिखाई देता है। बंची टॉप का मतलब हो गया कि वो बंच हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। In grown up the sugar cane due to formation of side shoot. अगर जो शुगर केन का पौधा है, अगर जो उसको ऊपर से उसके टॉप पर अगर जो लग गया है टॉप बोरर, तो बोरर ने क्या किया कि ऊपर काट दिया उसके। जब काट दिया उसको तो वो वाला स्टेम क्या हो जाएगा, वहीं पर स्टेंट हो जाएगी उसकी ग्रोथ। जब स्टेंट हो जाएगी ग्रोथ तो उससे क्या निकलेंगे, साइड सूट्स निकलेंगे उसके ना, बगल से शुगर केन निकले, टिलर्स निकलेंगे उसके। अब देखिए, अब इसमें एक और क्या पूछा जाता है क्वेश्चन कि अर्ली मैच्योरिटी, शुगर केन में अर्ली मैच्योरिटी कौन सा इंसेक्ट लाता है, तो वो लाता है टॉप बोरर आपका। क्योंकि अगर जो ऊपर से ये काट देगा, काटने के बाद में इसकी ग्रोथ स्टंट हो जाएगी, रुक जाएगी वहीं पर। रुकने के बाद में क्या होगा कि जो भी न्यूट्रिएंट शुगर केन लेगा तो उतने में रहेगा और उस, उसमें जल्दी मैच्योरिटी आ जाएगी। ये देखिए यहां पर ये शुगर केन का प्लांट है और यहां पर देखिए इसने काट दिया है। अब हमारा नेक्स्ट इंसेक्ट कौन है, ये भी एक बोरर है जिसको बोलते हैं गुरदासपुर बोरर। क्या बोलते हैं, गुरदासपुर बोरर। हमने आपको बताया early shoot borer, top borer, और उनको याद करने के तरीके भी बताए थे। अब देखिए इस इंसेक्ट में क्या होगा कि अर्ली शूट बोरर और टॉप बोरर दोनों मिलकर कहां जा रहे हैं, गुरदासपुर। कहां जा रहे हैं, गुरदासपुर। अब किस बस में बैठकर जाएंगे वो, वो बैठकर जाएंगे एसी वाली बस में बैठकर जाएंगे। तो इसका साइंटिफिक नेम क्या हो गया, एसीगोना स्टेनेला। अब स्टे का मतलब क्या होता है, किसी चीज को रोकना या रुकना, स्टे हो, वहीं पर स्टे लग गया। तो अगर जो एसी वाली बस में बैठ कर गए, कहां गए, गुरदासपुर जा रहे हैं, तो गुरदासपुर जा रहे हैं तो क्या हो जाएगा, एसीगोना स्टेनेला हो जाएगा ये। इसकी भी फैमिली क्या है, साइंटिफिक नेम आप जब तक कोई ट्रिक या उसको सिंपल करके नहीं पढ़ेंगे तब तक वो याद नहीं होते। और यही ट्रिक है, आप अच्छे से याद कर सकते हैं कि गुरदासपुर आप किस तरह जाएंगे, एसी वाली बस में बैठकर जाएंगे तो हो जाएगा एसी गोना। आसानी से आप कर सकते हैं। क्रम्बिडी फैमिली और लेपिडोप्टेरा ऑर्डर। और ये देखिए आपका गुरदासपुर बोरर है।
अब देखिए डैमेजिंग स्टेज क्या है इसकी, कैटरपिलर। क्या है? कैटरपिलर है, इल्ली है। डैमेज कौन करेगा इसका? इल्ली करेगी। Larva bores near the internode and feed by boring into the cane. कहां पर ये फीड करता है? इंटरनोड के नियर द इंटरनोड। अब ये देखिए आप यहां पर, जैसे ये है SUGARCANE आपका इस तरह, तो ये आपकी हो गई नोड, ये नोड हो गई, ये है इंटरनोड। तो नियर द इंटरनोड यहां कहीं ये हॉल करता है, इसको बोर करता है, डैमेज करता है यहीं पर। तो इस तरीके से आप पहचान कर सकते हैं। अब अगला आ गया इंटरनोड बोरर। कौन सा आ गया? इंटरनोड बोरर। ये तो तीन हम आपको बता चुके हैं बोरर, चौथा बोरर ये चौथे नंबर का। अब इस बोरर को कैसे याद करेंगे? जैसे हमने बताया अर्ली सूट बोरर जो है वो क्या है, इन्फस कटैलस है उसमें ना। उसके बाद टॉप बोरर है वो है सरकोफेगा निवेला, सरक जाते हैं। फिर ये दोनों बैठ के कहाँ गए? गुरदासपुर गए, एसी वाली बस में बैठ कर गए, तो एसी गोना हो गया। अब ये वहां जाकर करेंगे क्या? वहां जाकर क्या करेंगे कि आपस में सेक्रीफाइस करेंगे कि हम लड़ेंगे नहीं। तो इसका क्या नाम हो गया? चीलो सैक्रीफेगस इंडिकस। क्या हो गया? सेक्रीफाइस जब करेंगे जाके वहां पर तो क्या हो जाएगा? सैक्रीफेगस। तो आप इंटरनोड बोरर को कैसे याद कर सकते हैं? Chilo saxifragus indicus. Family same, Cerambycidae, Lepidoptera, order हो गया आपका। और इस तरह से इंटरनोड दिखता है। डैमेजिंग स्टेज क्या हो जाएगी? कैटरपिलर, इल्ली। अब डैमेजिंग सिम्टम, डैमेजिंग सिम्टम में क्या है कि ये इंटरनोड बोरर जो है वो इंटरनोड पे करता है। हमने अभी आपको बताया था कि इस तरीके के ये सूट्स होता है। ये हो गई आपकी नोड, ये क्या कहलाती है? नोड कहलाती है। और ये जो दो नोड के बीच में, एक ये नोड है, एक ये नोड है, ये दो नोड हो गई, इनके जो बीच का स्थान होता है उसको बोलते हैं इंटरनोड। जो ये दिख रहा है difference between two node is called internode. तो ये हो गई इंटरनोड आपकी।
इंटरनोड यहां पर ये डैमेज करता है। तो bore hole on sugarcane internode. अब यहां पर जब बोल करेगा तो ये क्या है, देखिए ये दिख, दिख रहा होगा आपको रेड रेड सा, ये शुगर केन में ये जो रेड रेड सा दिख रहा है। अच्छा, जैसे ये इंटरनोड बोरर है और उसके बाद है एक बी, बीमारी है, एक इसमें डिजीज लगती है जिसका नाम है red rot of sugarcane. तो उसमें क्या होता है कि उसके पहचान में और इसकी पहचान में बहुत माइनर सा डिफरेंस है। क्या है कि वो नोड पर होता है, यहां पर जो उसमें रेड कलर आता है वो कहां पर आता है, वो नोड पर आता है, नोड की जहां पर ये नोड दिख रही है। और इसमें जो रेड कलर आता है तो वो कैसे आता है, इंटर नोड पर आता है। अगर जो इंसेक्ट ने डैमेज किया इंटर नोड बोरर ने, तो वो इंटर नोड पर रेड रेड होगा, रेड कलर होगा। और अगर जो आपका वो जो red rot of sugarcane disease है तो वो इंटर नोड पर दिखाई देगी, ये इसकी पहचान होती है। अगला पांचवा कौन सा बोरर है, स्टॉक बोरर है। कौन सा है, डंठल। ये अब इसका साइंटिफिक नेम क्या है, चीलो ऑरिसिलियस, ये इसका साइंटिफिक नेम है। फैमिली इसकी सेम है, स्रम्बिडी और लेपिडोप्टेरा ऑर्डर हो गया। ये देखिए आपका, ये है stalk borer. Caterpillar damaging stage हो जाएगी, क्योंकि बोरर है तो आप बता देंगे कि कैटरपिलर होगी। सिम्टम क्या है, bores into the cane and feed on the inner content. उसके बेंत को छेद करता है और आंतरिक सामग्री को खाता है। तो आंतरिक सामग्री क्या, फाइबर और जूस है, उसी को ये खाएगा। तो ये आपके पांच तो बोरर हो गए जो शुगर केन में हानि पहुंचाते हैं, डैमेज करते हैं। अब इसके बाद में आप देखिए क्या है हमारा शुगर केन मिलीबग। इसका साइंटिफिक नेम बहुत बार पूछा गया और ये समझ लो कि अगर जो आपसे एग्जाम में किसी में पूछा जाएगा तो वो या तो साइंटिफिक नेम पूछा जाएगा और या तो शुगर केन से उसकी डैमेजिंग सिम्टम पूछ लिया जाता है। क्या पूछ लिया जाता है? डैमेजिंग सिम्टम पूछ लिया जाता है। तो शुगर केन मिलीबग ये क्या है? रिपर्सिया सैचरी, ये इसका साइंटिफिक नेम है और स्यूडोकोसिडी फैमिली है जो कि हेमीपिटेरा ऑर्डर में आती है। स्यूडोकोसिडी फैमिली किसमें आती है? वो आती है आपकी हेमीपिटेरा ऑर्डर में आती है। ये देखिए मिलीबग कुछ क्या इस तरह दिखता है आपका, ये है आपका मिलीबग। अब डैमेजिंग स्टेज क्या होगी? डैमेजिंग स्टेज आपकी क्या होगी? निम्फ एंड एडल्ट। इसका जो है निम्फ और वयस्क दोनों हानि पहुंचाते हैं, क्योंकि हेमीपिटेरा ऑर्डर में क्या होते हैं, इनकी इनकम्प्लीट लाइफ साइकिल होती है। कैसी लाइफ साइकिल होती है? इनकम्प्लीट होती है। एडल्ट होता है, एग देता है और निम्फ होते हैं। तो तीन स्टेज होती है इसमें, थ्री स्टेज होती हैं। तो थ्री स्टेज में क्या है कि इसकी दो स्टेज जो होती हैं, निम्फ और एडल्ट, ये हानिकारक अवस्था होती है, क्योंकि एग जो होता है वो क्या होता है, इनएक्टिव स्टेज होती है। तो डैमेजिंग सिम्टम क्या हो जाएँगे? अब इसमें जो माउथ पाया जाता है वो कैसा पाया जाता है? Piercing and sucking type mouth पाया जाता है। तो जब mouth piercing and sucking type Hemiptera में आया तो ये क्या करेगा, ये सक सेप करेगा। Nymph and adult stick to the node under the leaf sheath. Nymph और वयस्क पत्ती म्यान के नीचे नोड से चिपके रहते हैं और क्या करते हैं, they suck the juice from the cane. ये रस पीते हैं, गन्ने का जूस पीते हैं। सिर्फ, सिर्फ हम ही लोग नहीं हैं जो गन्ने का जूस पीते हैं, कीड़े भी पीते हैं। Reduce the vigour of plant, ये क्या करते हैं, प्लांट का जो विगर है उसको रिड्यूस कर देते हैं। तो हम लोग जूस तब पीते हैं जब गन्ना मैच्योर हो जाता है, और ये क्या करते हैं कि उससे पहले ही जूस पीने लगते हैं। अब हमारा अगला शुगर केन का कौन सा इंसेक्ट है, ये ये है आपका पायरिल्ला। बहुत सिंपल है इसका साइंटिफिक नेम, जिस नाम से इंसेक्ट है उसी नाम से इसका साइंटिफिक नेम है, पायरिल्ला परपुसिल्ला। ये देखो पायरिल्ला परपुसिला, लोफोपिडी फैमिली है और हेमीपिटेरा ऑर्डर है इसका। इसकी क्या है फैमिली, इसकी इंपॉर्टेंट है, लोफोपिडी फैमिली है इसकी, ये हेमीपिटेरा ऑर्डर है। तो ये कुछ पायरिल्ला आपका ऐसे दिखता।
डैमेजिंग स्टेज तो हम बता चुके कि हेमीपेटेरा है तो इसमें क्या हो जाएगी, निम्फ और एडल्ट। वयक्स, निम्फ क्या है, यंग है, निम्फ जो है हल्का छोटा सा होता है, और जो आपका वयक्स एडल्ट है वो सेम टू सेम वैसा ही होता है लेकिन थोड़ा उससे बड़ा होता है। अब देखिए निम्फ डैमेजिंग सिम्टम क्या, nymph and adult suck shape. Infested plant lose vigour, become shrinking and quality of juice is affected. जब ये क्या करेगा, सक सेप करेगा, उसका जूस को क्या करेगा, पी लेगा, चूस लेगा, तो क्या हो जाएगा कि जूस की जो क्वालिटी है, गन्ने की जो क्वालिटी है, तो वो ऑलरेडी रिड्यूस हो जाएगी। ठीक। और इसका जो है मेन सिम्टम क्या है, the honey dew secretion lead to the development of sooty mould. Honey dew एक चिपचिपा पदार्थ होता है जिसको क्या बोलते हैं, हनी ड्यू बोलते हैं। और उसमें क्या होता है कि सांचे का विकास होता है, सफेद सफेद कुछ दिखाई देगा वहां पर, जो कि क्वालिटी को रिड्यूस करता है। अगर जो चिपचिपा चिपचिपा सा वहां पर वाइट वाइट सा दिखाई देता है तो ये आप समझ जाइए कि क्या है, वो है वहां पर पायरिल्ला। अगला हमारा इंसेक्ट क्या है, वूली एफिड। अब ये इसको देखो, वूली एफिड है ये। तो वूली एफिड है तो ये वूल का मतलब क्या होता है, ऊन। तो ये ऊन की तरह दिखाई देता है, ऐसा बिल्कुल जैसे आपकी ऊन देखे होगे, जैसे भेड़ होता है, सीप होती है, तो सीप के जो बाल होते हैं या कॉटन होता है, तो वो जो सफेद सफेद सा ऊन एकदम दिखाई देता है, बिल्कुल बिल्कुल सेम टू सेम ना, उसी की तरह हूबहू दिखाई देगा ये। आपको पता नहीं चलेगा कि वाइट वाइट सा क्या है, लेकिन ये क्या रहता है कि इंसेक्ट है। तो इससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो साइंटिफिक नेम क्या होगा, सिराटोवैक्यूम लैनिजेरा, या इसको बोलते हैं सिराटोवैक्यूना लैनिजेरा। ये तो इसको एक तरीके से ऐसे याद कर सकते हैं कि आपके घर में वैक्यूम होगा, जैसे वैक्यूम क्लीन, क्लीन किया जाता है ना घर को, वैक्यूम क्लीनर होता है, तो आप ऐसे याद कर सकते हो कि जो आपकी वूल है, ऊन है, ऊन को कैसे खत्म करेंगे आप, वैक्यूम क्लीनर से खत्म करेंगे। तो इसका क्या नाम हो गया, सिराटोवैक्यूना लैनिजेरा हो गया। अब वूली एफिड आता किसमें है, वो है एफिडिडी फैमिली और हेमीप्टेरा ऑर्डर। किस ऑर्डर से बिलोंग करता है ये? हेमीप्टेरा ऑर्डर से। तो आपने देखा होगा कि इसमें लेपिडोप्टेरा और हेमीप्टेरा के अधिक से अधिक इंसेक्ट हैं। तो इसको स्टडी करने में भी बहुत सरलता मिलती है। जितने बोरर हैं वो किसमें आ जाते हैं? वो आ जाते हैं लेपिडोप्टेरा में, और बाकी जो इंसेक्ट हैं ज्यादातर वो किसमें आ जाते हैं? हेमीप्टेरा में। निम्फ और एडल्ट इसकी डैमेजिंग स्टेज है। अब आप देखिए इस तरह ये है इंसेक्ट, निम्फ और एडल्ट, ये, ये हैं आपके वूली एफिड। तो निम्फ एंड एडल्ट क्या है इसमें डैमेजिंग सिम्टम में क्या हो जाएगा, कौन करेगा इसमें हानि पहुंचाएगा? तो निम्फ एंड एडल्ट पहुंचाता है। तो nymph and adult congregate in group, तो ये ग्रुप में क्या करते हैं? ग्रुप में रहते हैं। कैसे रहते हैं? ग्रुप में रहते हैं। And weakness cane and leaves turn into yellow colour because of sucking sap by these aphid. इसका मतलब ये हो गया कि जब ये सक सैप करेंगे तो सक सैप जब पत्ती का रस चूस लेंगे तो पत्ती क्या हो जाएगी, शुगर केन क्या हो जाएगा, वो पीला पड़ जाएगा। किसी का भी रस चूस लिया जाए तो वो क्या हो जाता है, पीला पड़ जाता है, उसका ग्रीनिश खत्म हो जाती है। अब ये देखिए क्या है, it also impart black colour to leaf surface due to sooty mould. वहाँ पर क्या होता है कि अगर ये एक पत्ती में अगर जो रस चूसेगा तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, ब्लैक सूटी माउल्ड हो जाएगा। ये एक डैमेजिंग सिम्टम है इसका। तो हमारा नेक्स्ट इंसेक्ट कौन सा है शुगर केन का, वो है रूट ग्रब। अब इसके तीन नाम है, कौन कौन से नाम है इसके? एक तो इसको रूट ग्रब कहते हैं, दूसरा इसका क्या कहते हैं, इसको व्हाइट ग्रब कहते हैं। क्या कहते हैं? व्हाइट ग्रब। और तीसरा नाम है इसको जून बीटल कहते हैं। क्या नाम है? जून बीटल। तो इसके तीन नाम हो गए। अब इसका साइंटिफिक नेम क्या है? होलोट्रैकिया सेराटा, या इसको कहीं कहीं बोलते हैं होलोट्रैकिया कंसनगुनिया। तो यहाँ पर क्या है, इस, इसमें जो लगता है ग्रब वो कौन सा है? होलोट्रैकिया सेराटा। ये है। फैमिली इसकी क्या हो जाएगी? मेलानोन्थिडी फैमिली हो जाएगी, और ऑर्डर इसका है कोलियोप्टेरा।
बीटल है, बीविल है, वो किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं? कोलियोप्टेरा, जो कि इंसेक्टा का सबसे बड़ा ऑर्डर है वो है कोलियोप्टेरा। इसमें नम-, नंबर ऑफ इंसेक्ट बहुत ज़्यादा है, मैक्सिमम है। अब जो आपका ये वाइट ग्रब है, रूट ग्रब है या जून बीटल इसको कह सकते हैं, इसको बोलते हैं नेशनल पेस्ट ऑफ इंडिया। ये इंडिया का नेशनल पेस्ट है। जैसे इंटरनेशनल पेस्ट कौन सा है? वो है लोकस्ट आपका, ऐसे ये नेशनल पेस्ट है। इसमें और एक चीज क्वेश्चन पूछा जाता है कि सी सैप, क्या पूछा जाता है? सी सैप करेक्टरिस्टिक या करेक्टर किसका है, which insect of C sap, तो वो है वाइट ग्रब। किसका है? वाइट ग्रब। ये देखो, ये दिखाई दिया आपको, ये देखो सी सैप में है। इसको आपने कहीं ना कहीं देखा होगा, जैसे आप जहां पर डिकम्पोज मटेरियल अधिक होते हैं जिस सॉइल में, वहां पर थोड़ी सी जमीन को खोदने पर ये क्या होते हैं, मिल जाते हैं। और इसका जो एडल्ट होता है, एडल्ट क्या करता है, वो रहता कहाँ पर है, वो नीम के पेड़ पर रहता है। अगर जो आपको मैनेजमेंट करना है इसका, तो आप कैसे कर सकते हैं कि रात के टाइम पर नीम के पेड़ को बहुत तेजी से हिलाने पर इसके एडल्ट नीचे गिर जाते हैं और उससे आप मैनेजमेंट कर सकते हैं। और इसकी डैमेजिंग स्टेज क्या हो जाएगी, ग्रब हो जाएगी। तो मैनेजमेंट आप ऐसे ही कर सकते हैं, जैसे कोई भी डिजीज है या इंसेक्ट है, इनका मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, कल्चरल, फिजिकल, मैकेनिकल, बायोलॉजिकल और केमिकल तरीके से। जैसे कल्चरल प्रैक्टिस ये है कि आप रेजिस्टेंट वैरायटी बो दीजिए, जुताई कर दीजिए, गर्मी में टिलेज ऑपरेशन है, ऐसे आप मैनेजमेंट कर सकते हैं। सीड को उपचारित करिए और क्या है कि ट्रैप क्रॉप लगाइए, ये कल्चरल मैनेजमेंट है। मैकेनिकल मैनेजमेंट में ट्रैप, फिजिकल में ऐसे लगाते हैं, ट्रैप लगाते हैं, ठीक ना। और क्या करते हैं, लाइट ट्रैप लगाकर उसका यूज करते हैं, फेरोमोन ट्रैप लगाकर यूज करते हैं। बायोलॉजिकल में पैरासाइट, पैरासिटोइड और प्रीडेटर का यूज करके आप मैनेजमेंट कर सकते हैं। केमिकल में आप जो केमिकल जो बिकते हैं आपके मार्केट में मिल जाएंगे, जो भी आपके इन्वायरमेंट के लिए फेवरेबल केमिकल हो, जो खेत में ज़्यादा हानि ना पहुंचाए, उस केमिकल का यूज करके आप किसी भी इंसेक्ट का मैनेजमेंट कर सकते हैं।
तो जैसे कि SUGARCANE 1 ईयर की क्रॉप है तो इसके लिए कोराजिन जो है वो बहुत अच्छा केमिकल है जिससे आप बोरर जो हैं उनका मैनेजमेंट किया जा सकता है। और क्योंकि जो कोराजिन है उसका रेजिडुअल इफेक्ट है वो लगभग लगभग 1 ईयर तक ही रहता है, तो इसीलिए उसका प्रयोग वेजिटेबल या अन्य क्रॉप में ना किया जाए। उसका प्रयोग कहाँ पर किया जा सकता है, जो लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप होती है, जस्ट लाइक SUGARCANE। तो ऐसे है। अब इसके लिए आप जैसे केमिकल का क्या मैनेजमेंट करेंगे, तो इसके लिए आप जैसे क्या है फूराडान, कार्टाप, ये यूज करके आप क्या करेंगे कि वाइट ग्रब का मैनेजमेंट कर सकते हैं। अब डैमेजिंग सिम्टम क्या है, they feed on live root and causes the cane dried. तो कोई भी प्लांट है अगर जो उसकी आप जड़ को काट देंगे, उसकी रूट को काट देंगे, तो क्या करेगा, न्यूट्रिएंट नहीं ले पाएगा, न्यूट्रिएंट नहीं ले पाएगा, वाटर को नहीं ले पाएगा, तो क्या होगा, वो सूख जाएगा, पौधा सूख जाएगा। देखिए इस तरह का कुछ सिम्टम दिखाई देता है। अब हमारा अगला इंसेक्ट कौन सा है, वो है टर्माइट, जिसको बोलते हैं दीमक। क्या बोलते हैं? दीमक बोलते हैं। ये साइंटिफिक नेम क्या हो जाएगा इसका, ओडेंटोटर्मस ओबेसिस। ये इसका टर्मिटिडी फैमिली है और आइसोपिटेरा ऑर्डर है। दीमक का, टर्माइट का ऑर्डर बहुत पूछा जाता है और डैमेजिंग स्टेज बहुत पूछी जाती है कि इसमें डैमेजिंग स्टेज कौन सी होती है और इसका ऑर्डर क्या है। तो ऑर्डर इसका है आइसोपिटेरा ऑर्डर है और डैमेजिंग जो स्टेज है इसकी वो है वर्कर, श्रमिक जिसको कहते हैं। ये देखो श्रमिक, वर्कर। वर्कर कैसे, मैं प-, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया है कई बार कि इसमें जो इसकी कास्ट होती है वो 4 कास्ट होती है। इसमें कौन-कौन सी होती हैं, पहला होता है क्वीन, किंग और सोल्जर, वर्कर। ये 4 भागों में डिवाइड होते हैं। पहला क्या हो जाएगा, किंग, उसके बाद हो जाएगी क्वीन और सोल्जर, वर्कर। तो इसमें जो किंग और क्वीन है उनका कोई कार्य नहीं रहता, उनका काम है सिर्फ एग लेइंग करना। सोल्जर क्या है, वो रक्षा करते हैं कॉलोनी की, जो इनकी कॉलोनी होती है उसकी रक्षा करते हैं। वर्कर जो है, वर्कर श्रमिक का काम यही है कि कॉलोनी को बनाना और बनाने के बाद में वहाँ पर फूड जो भी है उसको लाना। तो ये फूड क्या कहाँ से लाएंगे, फसल को ही काट कर उसका ले आते हैं, ये लकड़ी खाते हैं। तो जब लकड़ी खाते हैं तो ये फसल को हानि पहुंचाते हैं, इसीलिए इसका जो, अ, स्टेज होगी वो क्या होगी, वर्कर होगी। अब डैमेजिंग सिम्टम देखिए, worker attack the newly plant. तो क्या होगा कि वर्कर किसको अटैक करेगा, जो नया प्लांट होगा, newly plant seed and affected germination. जिस टाइम पर जर्मिनेट होता है या नहीं भी जर्मिनेट हुआ होता है, SUGARCANE के जो सेट्स बोए जाते हैं जैसे ही जर्मिनेट होते हैं वैसे ही क्या होता है कि ये इसमें इसको उसके काट देते हैं, जिससे क्या होगा, जर्मिनेशन आपका इफेक्ट हो जाएगा, जमेगा नहीं। अगर जो सॉइल के अंदर आपका ये सेट्स पड़े हैं तो जानते हैं आप कि गन्ना का जो जर्मिनेशन है वो लगभग लगभग 30 से 45 दिनों में होता है। तो जब इतने दिन तक ज़मीन में पड़ा है तो क्या है कि उसमें संभाव्यता दीमक लग जाते हैं। इसीलिए या क्या होगा कि जब दीमक लग जाएंगे, सेट्स को खा जाएंगे, तो जर्मिनेशन कहाँ से होगा। अब जैसे जो बड़े प्लांट हैं उनमें क्या होता है, SUGARCANE seeds filled with soil. ये सिम्टम अगर जो SUGARCANE से अगर जो कुछ पूछा जाता है तो मस्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम है ये, यही पूछा जाता है एग्जाम पर कि SUGARCANE seed filled with soil characteristic symptom of, तो उसमें आपको ऑप्शन में लगाना पड़ेगा टर्माइट, दीमक। ये देखो इसके जो सेट्स हैं वो कैसे हो गए, सॉइल इनके अंदर क्या है, जैसे ये सेट्स है ये, अब इसके अंदर जैसे यहां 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 ऐसे ऐसे दीमक अंदर, ये अंदर इसको काटता जाता है, खाता जाता है, तो यहां पर खाता जाएगा और अंदर सॉइल ले जाएगा। तो इसका जो सेट्स है वो पूरा कै-, अंदर की तरफ कैसे, किससे फिल हो जाएगा, किससे भर जाएगा, वो है सॉइल से भर जाएगा। बाकी ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट इंसेक्ट SUGARCANE के। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.